कमाना है मोर तो बन जाओ कोर। मेरा नाम ajit chakrawarti है, बने रहिए इस सेशन के अंत तक। आज मैं बात करने वाला हूं कि अपने टीम में कोर लीडर की फौज कैसे खड़े करना है और पहचानना कैसे है कि मेरे टीम में ऐसे कई लोग हैं जो ऑलरेडी कोर की क्वालिटी रखते हैं लेकिन हमें पता नहीं रहता। जो क्वालिटी वाले लोग हैं उनको और पॉलिश करने की ज़रूरत है और उन्हें और आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, लेकिन हमें पता ही नहीं रहता कि कोर बनाते कैसे हैं और कोर होता क्या है। ये सारी चीज़ें आज मैं बात करने वाला हूं और सीक्रेट बताने वाला हूं कि कोर की टेक्निक्स क्या होता है। यदि आपने अपने टीम में ज़्यादा से ज़्यादा कोर आपने बना लिया तो यकीन मानिए आपके हर एक ड्रीम पूरे हो सकते हैं। आप पैसा ज़्यादा कमाना चाहते हो, गाड़ी, बंगला, देश विदेश की यात्रा, मान सम्मान और ये सारी चीज़ें जो आप नेटवर्क मार्केटिंग में आपने सुना होगा कि मिलती हैं, वो सारी चीज़ें आप प्राप्त कर सकते हैं। तो कैसे प्राप्त कर सकते हैं? उस कोर लीडर की क्वालिटी होती। आपको हर हफ्ते एक कोर लीडर डेवलप करना है। यदि आप एक कोर लीडर डेवलप कर पाए तो यकीन मानिए आपका बिजनेस बूम कर सकता है, बहुत आगे बढ़ सकता है और हम बहुत आगे तक निकल सकते हैं इस बिजनेस में। लेकिन कोर की क्वालिटी क्या होती है उसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। अब देखिए कोर की क्वालिटी क्या है। यदि आप सबसे पहले आप ये देखिए कि उस व्यक्ति का वाई क्लियर है कि नहीं क्लियर। आप ये देखिए कि यदि वो काम कर रहा है, आप जो बोल रहे हैं वो काम लगातार कर रहा है। आपने बोला फॉलो अप करना है, प्लान करना है, तो वो आपकी बातें मान के वो मार्केट में जा रहा है, काम कर रहा है। आपको मतलब ऑर्डर्स जो है, जो आप बोल रहे हैं, उसे सजेशन दे रहे हैं, वो कहीं ना कहीं फॉलो कर रहा है। तो फॉलो कर रहा है तो उसके और भी क्वालिटियों को आप देखिए। कोर यदि आपने उसे बना दिया और फौज खड़ी कर दिया कोर की, कोर लीडर की, तो आप ये मानिए कि वो बहुत बड़ा काम कर सकता है। तो देखिए कोर की फर्स्ट क्वालिटी जो है कोर लीडर की, तो पहला वो डेली प्लान दिखाता है कि नहीं। अब डेली प्लान दिखाने से मेरा मतलब है कि डेली एक प्लान दिखा रहा है या पांच प्लान दिखा रहा है, उसका डिवाइड आप खुद कर सकते हैं। यदि वो पार्ट टाइम काम कर रहा है तो डेली एक प्लान तो दिखाने दिखाना चाहिए, और यदि वो फुल टाइम है तो पाँच से दस प्लान उसे पर डे करना चाहिए। जिसके पैसे नहीं आ रहे, जिसको आज रिच फील नहीं हो रहा है, जिसके ज़्यादा पे आउट नहीं बन रहे हैं, पेमेंट ज़्यादा नहीं आ रहा है, इनकम ज़्यादा नहीं आ रही, वो कहीं ना कहीं प्लान पे रुके हुए। यदि वो पाँच से दस प्लान पर डे करने लग जाए ना, तो एक गवर्नमेंट ऑफिसर से ज़्यादा पैसा वो कमा सकता है, एक इंजीनियर, एडवोकेट, लॉयर से ज़्यादा पैसा वो कमा सकता है, लेकिन प्लान ही नहीं दिखा रहा और प्लान न दिखाने की वजह से इनकम नहीं आता और वो स्टक हो जाता है, रुक जाता है।
तो प्लान बहुत इंपॉर्टेंट है। और समर टाइम वाले कुछ लोग होते हैं कि मूड आया तो महीने में एक प्लान दिखा दिया, तीस दिन में, नब्बे दिन में, चालीस दिन में, इस तरीके का प्लान यदि आप दिखा रहे हैं तो अभी आप बंद कर दीजिए, वो कोर लीडर नहीं है। तो पहली क्वालिटी हो गई कि प्लान दिखाता हो। दूसरी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वालिटी जो है कि training, प्रोडक्ट training और बिजनेस वॉल्यूम, पाँच हजार का बिजनेस वॉल्यूम वो करता है कि नहीं करता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखिए कि प्रोडक्ट training, जब तक उसके अंदर प्रोडक्ट training नहीं आएगी तो वो प्रोडक्टों को खुद इस्तेमाल नहीं करेगा, और वो मास्टर जब नहीं होगा। आप देखिए, आपसे किसी, किसी व्यक्ति ने सजेशन मांगा कि मेरे, अ, अ, डाइजेशन खराब है, यदि मुझे बीपी है, कोलेस्ट्रॉल है, और उन सब चीज़ों में कौन सा प्रोडक्ट कहाँ देना है, तो यदि आपको पता ही नहीं रहेगा तो आप क्या रिकमेंड करेंगे। तो प्रोडक्ट training मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको इस बिजनेस के ना मास्टर बनाने के लिए प्रोडक्ट training बहुत इंपॉर्टेंट रखती है। प्रोडक्ट training लीजिए, उसको सेल कर रहा है, पाँच हजार बिजनेस वॉल्यूम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तीसरी जो क्वालिटी है एक कोर लीडर की, वो है कि और listen audio and video training. आपको एक तो ऑडियो सुनना है, बड़ी-बड़ी training रहती है, वर्कशॉप रहती है, सेल्फ डेवलपमेंट की चीज़ें रहती हैं, आपको आगे बढ़ाने के लिए वो सारी चीज़ें जो मिलती हैं वो चीज़ों को training के रूप में, अ, लीजिए। कुछ training होंगी, अ, प्रोडक्ट के बारे में, कुछ होंगी सेल्फ डेवलप के बारे में, तो उन ट्रेनिंगों को आप बारीकी सुनिए। आप कुछ काम कर रहे हैं, आप ऑडियो को लगा दीजिए, आप वो काम करते रहिए। आप सेविंग कर रहे हैं तो आप उस ऑडियो वीडियो training को लगा दीजिए, कुछ ना कुछ आपके परसेंट माइंड में तो जाएगा ही जाएगा। और गाने और म्यूजिक और पिक्चर, ये सारी चीज़ें देखने से अच्छा है कि आप training वो लगा दीजिए, जिससे वो लगातार आपके माइंड में वो बातें चलती रहेंगी। नेक्स्ट क्वालिटी है, महीने में एक सेमिनार आपको अटेंड करना ही करना है। आपके लोग अटेंड करें या फिर आप, आपको तो रहना ही रहना, क्योंकि आप कोर हो, क्योंकि कोर की क्वालिटी है, आपको करना है अटेंड। और आपके व्यक्ति जो भी हैं, आपके जो भी दो चार आठ लोग हैं ग्रुप में, उन लोगों को training अटेंड करानी है, सेमिनार अटेंड करानी है। क्योंकि सेमिनार से जो विजन क्लियर होता है ना, जब वो सक्सेसफुल लोगों को देखता है, सेमिनार में देखता है कि यार मेरे जैसा व्यक्ति, मेरे से कम पढ़ा लिखा व्यक्ति आज पचास हजार महीना, साठ हजार, एक लाख, पाँच, पाँच लाख ये सारी चीजें इनकम कर रहा है, और उसकी उस स्टोरी को बताता है वो। जब वो शेयर करता है ना, तब उसे पता चलता है कि नहीं यार, वाकई में ये क्वालिटी जो है इस पे नहीं है, मैं तो डेवलप कर सकता हूँ वो सारी क्वालिटी, मेरे में तो और अच्छी चीजें हैं। तब फिर उसे इम्प्रूवमेंट करता है और कोर लीडर बनता है और आगे बढ़ता है। तो जब उसकी एनर्जी बूस्ट होती है फिर वो काम करना चालू करता है। नेक्स्ट जो क्वालिटी है, थर्टी मिनट डेली बुक पढ़ता है वो। वो जो कोर लीडर हो, थर्टी मिनट बुक वो पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है।
सेल्फ इंप्रूवमेंट होता है, उसका विजन क्लियर होता है, उसमें जो नेगेटिविटी हुई है, जो क्रोध करना, ज़्यादा बोलना, क्या बोलना, कैसे बोलना, ये सारी चीज़ें बुक्स उसको काटती है, वो छांटती है, वो कहीं ना कहीं सेल्फ को, सेल्फ व्यक्ति को डेवलप करता है, उसका सुपर वर्जन जो बोलते हैं सुपर क्वालिटी उसको निभर के आती है, वो सारी चीज़ें उसके अंदर आती हैं, क्वालिटी आती हैं। नेक्स्ट जो क्वालिटी है वो है उसको काउंटेबल होना चाहिए, उस लीडर को काउंटेबल होना चाहिए। काउंटेबल से मेरा मतलब ये है कि उसके टीम में, उसके ग्रुप में नो क्रेडिट, बिल्कुल उधारी नहीं होना चाहिए, एक रुपए का भी खाता होना ही नहीं चाहिए। अपलाइन और डाउनलाइन के बीच में कोई खाता होना जरूरी नहीं है। वो जितने प्लान दिखाता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्वयं लेना चाहिए, स्वयं जिम्मेदारी लेना चाहिए कि जहां से मैं खड़ा हूं, जहां से मैं खड़ा हूं यार, वहां से मेरा बिजनेस है, मैं इसे संभालूंगा, जो भी समस्या आएगी मैं देखने वाला हूं, जितने लोगों की रिपर्चेसिंग करना है मुझे करवाना है, प्लान दिखाना है अपने ग्रुप में तो मुझे करना है, वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है। और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो जिम्मेदारी बोली जाती है, वो जिम्मेदारी दी नहीं जाती, जिम्मेदारी ली जाती है। यदि वो कोर लीडर उस सारी जिम्मेदारी लेता है और बहुत अच्छे से निभाता है तो वो कोर लीडर है। और जो लास्ट जो क्वालिटी है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वालिटी है, वो है बी ए टीचेबल। हमेशा फ्री रहे, हमेशा कहीं ना कहीं अपने आप को सीखने के लिए तैयार रखे और बुक्स पढ़ता रहे, वो सारी चीज़ें टीचेबल होना चाहिए। वर्कशॉप हो, ट्रेनिंग हो, वो सारे सेमिनार हो, अटेंड करता हो और अपना एक परफेक्ट रोल मॉडल बनाया। चंद्रगुप्त का चाणक्य था, और भी जैसे मोदी के कोई और गुरु होगा, सचिन तेंदुलकर का कोई और गुरु होगा, तो ये सब गुरु हैं, वो रोल मॉडल बनाता है, वो कहीं ना कहीं सीखता है, निम्न क्वालिटी होके वो सीखता है, और जब वो सीखता है तब वो लोगों को सिखा सकता है, जब सीखेगा नहीं तो लोगों को सिखाएगा कैसे। तो ये जो जितनी क्वालिटियां हैं, ये सातों की सातों क्वालिटियां यदि उस लीडर में हैं तो कहीं ना कहीं वो लीडर कोर लीडर है। और वो कोर लीडर यदि वो सातों क्वालिटी उसमें नहीं है तो आप उस पे डालने की कोशिश करिए, उन्हें बताइए, समझाइए कि ये सातों क्वालिटी यदि आप इंप्रूव करते हो और आपकी टीम में मल्टीप्लाई हो जाती है ये क्वालिटी, आज यदि आप कोर बन जाते हो, आने वाले हर व्यक्ति आपको देख के कोर बनते हैं, तो आने वाले समय में एक कोर की टीम खड़ी हो जाएगी और आपके जितने सपने हैं वो पूरे हो सकते हैं। तो ये सारी चीजें ध्यान रखिए और ज्यादा से ज्यादा अपनी टीम में कोर बनाइए।
कोर
यदि यदि सॉरी यदि कमाना चाहते हो मोर तो बन जाओ आप कोर।
कमाना चाह।
कोर से ही सारी चीजें पॉसिबल हैं। कोर बनो, मोर कमाओ। तो थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में। हर व्यक्ति को ये वीडियो शेयर करिए और बताइए कि क्या पावर रखता है ये बिजनेस और कोर लीडर। तो थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.